अल्टो पर पल्टा टैंकर और आठ लोगों की हुई दर्दनाक बौत जैपूर अजमिर हाइवे पर टायर फटने से पल्टा टैंकर दरगाहा जियारत को जा रहे थे कार सवार और मरने वालों में मा बेटे भाई बहन है शामिल रिपोर्ट है काली चरण सैनी राजिस्थान से जहां खबर दूदू के राम नगर इलाके में गुरवार दोपहर करीब साड़े बारा बजे जैपूर से अजमिर हाइवे पर टायर फटने से एक टैंकर अल्टो पर पलट गया हाथसा इतना भैंगे न कि कार पुरी तरह से पिचक गई हाथसे में एक ही परिवार के आट लोगों की दर्दनाग मौत हो गई और एक गंभीर घायल हो गया कार सवार लोग अजमिर शरीफ दरगा जियारत के लिए रवाना थे एसाई राजेंदन सिंग ने बताया कि कार सवार सभी मृतक फाकी के रहने वाले थे उन्होंने बताया कि टैंकर का टायर फटते ही ड्राइवर बाउन्डरी वाल तोड़ते हुए अल्टो पर पलड़ गया इसमें साथ की मौके परी मौत हो गई वहीं एक गंबीर घायल SMS हॉस्पिटल जैपूर ले जाते समय दम तोड़ दिया इस दौरान टैंकर ने एक अन्य मोटर साइकल सवार युवक को भी अपनी चपेट में ले लिया था हाथसे में इन लोगों की हुई मृत्यू इस हाथसे में जुम्मा मस्जिद के पास रहने वाले हनीफ परिवार के साथ सदस्यों की मौत हो गई मरने वालों में हनीद की पतनी हसीना पचास वर्ष बेटा इसराइल तीस वर्ष मुराद तेरा वर्ष बहु फर्जाना 27 वर्ष पतनी इसराइल पोती रोहिना 8 वर्ष पोता सेरान 3 वर्ष दामाद शकील और रिष्टे में रहने वाला सोनू 14 बरस शामिल है वहीं इसराइल के बेटे हुमायू की हालत फिलाल गंभीर बताई जा रही है हाथसे के बाद ड्राइवर फरार और दामाद चला रहा था कार सामने आया कि टैंकर में सिमेंट भरा हुआ था हाथसा होते ही ड्राइवर मौके से तुरंद फराद हो गया कार को हनीफ का दामार शकील चला रहा था जिसे जैपूर S.M.S. हस्पिताल ले जा रहा गया और उसकी रास्ते में मौत हो गई सभी शवों को दूदू के पास उपने रिक्षक उपजिला हस्पिताल की मोर्शरी में रखवाया गया इधर हाथसे की जानकारी मिलने के बाद सी-म के सलाकार विधायक बैबूलाल नागर दूदू मोर्शरी पहुँचे उन्होंने बताया कि हाथसा काफी दर्दनाग है और मरने वाले सभी लोग बहत गरीब परिवार से थे नागर ने कहा कि मुख्य मंत्री से बात कर हम सभी को उचितनी आई दिलवाने की बात करेंगे उन्होंने कहा कि जैपूर अजमेर हाइवे एनच 48 पर किशनगर से जैपूर के बीच 35 किलोमीटर के दाएरे में करीब 5 पुलिया बनाई जा रही है निर्मान कारे होने की वज़ा से सडक में खराब हो रही है और ऐसे में हाथ से भी हो रहे है उन्होंने कहा कि हमने प्रशासन और कंस्ट्रक्शन कंपनियों को निदेश दिये है और जल ही एक्शन लिया जाएगा वंदे भारत न्यूस की खास खबर